नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, मैं आज आपके सामने न्यू वीडियो लेके आया हूँ, जिसका मेरा टॉपिक है prefix and symbol use to reduce and enlarge unit in SI system. SI system में अलग अलग चीज़ों को मापने के लिए अलग अलग यूनिटें होती है, जैसे कि भार को नापने के लिए, वेट को नापने के लिए ग्राम, किलोग्राम, लेंथ को नापने के लिए मीटर वगैरह और लिक्विड को नापने के लिए लीटर वगैरह को यूनिट को 10 की पावर में कन्वर्ट करने के लिए क्या-क्या प्रीफिक्स और उनके लिए क्या-क्या सिंबल यूज होते हैं, मल्टीपल प्रीफिक्स और सिंबल। सबसे पहले टेन की पावर माइनस ट्वेंटी फोर की पावर में इसको हम वन अपॉन टेन की पावर ट्वेंटी फोर लिखते हैं, जिसको कि one by minus twenty four को हम वन अपॉन टेन की पावर ट्वेंटी फोर भी लिखते हैं। इसको हम योक्टो कहते हैं, जिसका सिंबल है वाई। सेकंड है हमारे पास टेन की पावर माइनस ट्वेंटी वन, इसको हम वन अपॉन टेन की पावर ट्वेंटी वन भी लिखते हैं, जो जिसको हम जेप्टो कहते हैं, जिसका सिंबल है स्मॉल जेड। टेन की पावर माइनस एटीन, इसके आटो कहते हैं, इसका सिंबल है स्मॉल ए। टेन की पावर माइनस फिफ्टीन, इसको हम फेमटो कहते हैं, इसका सिंबल है स्मॉल एफ। टेन की पावर माइनस ट्वेल्व, इसका सिंबल है, इसको हम पिको कहते हैं, इसका सिंबल है स्मॉल पी। टेन की पावर नाइन को हम नैनो कहते हैं, इसका सिंबल है हमारे पास नाइन स्मॉल एन। टेन की पावर माइनस सिक्स को हम माइक्रो कहते हैं, जिसका सिंबल हम म्यू कहते हैं। टेन की पावर माइनस थ्री, जिसको हम मिली कहते हैं, मिली को एम स्मॉल एम लिखते हैं। टेन की पावर माइनस टू, इसको हम सेंटी कहते हैं, इसके स्मॉल सिंबल में स्मॉल सी लिखेंगे। टेन की पावर माइनस वन, इसको हम डेसी कहेंगे, इसको हम स्मॉल डी से डिनोट करते हैं। दोस्तों, ये सारी यूनिट स्टैंडर्ड यूनिट से छोटी यूनिट होती है, इसके प्रीफिक्स के लिए ये सब यूज़ किए जाते हैं। अब हमको स्टैंडर्ड यूनिट से बड़ी वाली टेन की पावर में यूज़ करने के लिए क्या-क्या यूज़ करते हैं। सबसे पहले हम टेन की पावर वन, उसको हम डेका कहते हैं, जिसको डिनोट स्मॉल डी ए से कर-, करते हैं। सेकंड है टेन की पावर टू, जिसको हम हेक्टो कहते हैं, इसको हम डिनोट स्मॉल एच से करते हैं। थर्ड है हमारे पास टेन की पावर थ्री, इसको किलो कहते हैं, जिसको के से डिनोट करते हैं।
टेन की पावर सिक्स है, उसको हम मेगा कहेंगे, इसको हम कैपिटल एम से डिनोट करते हैं। टेन की पावर नाइन, इसको हम गीगा कहेंगे, इसको हम कैपिटल जी से डिनोट करते हैं। टेन की पावर ट्वेल्व, इसको हम टेरा कहेंगे, इसको कैपिटल टी से डिनोट करते हैं। टेन की पावर फिफ्टीन, इसको पीटा कहते हैं, इसको कैपिटल पी से डिनोट करते हैं। टेन की पावर एटीन, इसको एग्जा कहते हैं, इसको हम कैपिटल ई से डिनोट करते हैं। टेन की पावर ट्वेंटी वन, इसको हम जेटा कहते हैं, इसको हम कैपिटल जे जेड से डिनोट करते हैं। टेन की पावर ट्वेंटी फोर, हम इसको योटा कहते हैं, जिसको हम कैपिटल वाई से डिनोट करते हैं। दोस्तों, ये स्टैंडर्ड यूनिट से दस के मल्टीपल में बड़ी यूनिट होती है। हम उसको प्रीफिक्स और सिंबल इस प्रकार से लगाते हैं। Thank you, have a nice.